आज श्री सुखदेव जी समझा कर कहते हैं, हे राजन परीक्षित, जब हरिश्चंद्र ने आज रोहित को पूछा है तो रोहित ने कहा, पिताजी आपका मेरे ऊपर पूरा हक है, आप जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं। आज उसी समय आज महाराज हरिश्चंद्र अपनी पत्नी और बेटा रोहित को लेकर के चले हैं। भैया अगर पीछे बिछाई कम हो तो बिछाई डलवा दो, माताएं बहना आ रही हैं, बैठती जाएं, व्यवस्था को बना करके रखें और बीच बीच में इन्हें पानी भी देते रहें, पानी पिलाते रहें, क्योंकि गर्मी काफी पड़ रही है। और इधर से अगर धूप आ रही हो तो आप थोड़ी बिछाई को जिधर छाया हो उधर कर लें। तो उसी समय आज तीनों चलने के लिए तैयार हुए हैं और जाकर के विश्वामित्र के पास में पहुंचे और कहा कि हम तीनों आपके साथ में जाने के लिए तैयार हैं, आपकी जहां इच्छा हो वहां हमें बेच करके अपना साठ भार सोना चुकता कर लो। उसी समय आज विश्वामित्र चले हैं तीनों को लेकर के, धीरे धीरे आगे के लिए बढ़े तो बेटा छोटा था, आज जैसे ही बड़े चले जा रहे हैं बड़े चले जा रहे हैं, बेटा रोहित के पैरों में छाले पड़ गए। और जब छालों को मैया ने देखा है कि बेटा रोहित के पैरों में छाले हैं, उसी समय मैया रोने लगी और कहती है कि महाराज थोड़ा धीमे चलो, क्योंकि मेरा बेटा नाजुक है, मेरा बेटा आज तक महलों से बाहर नहीं निकला, लेकिन आज इस कड़ी धूप में मैं और मेरे बेटे दोनों से चला नहीं जा रहा। अगर आपकी इच्छा हो तो हम थोड़ी देर छाया में बैठ लें। आज उसी समय महाराज हरिश्चंद्र कहने लगे कि अब न तो हम बिल्कुल बैठेंगे, हमारा अब यह धर्म है कि हम चलते रहें और जहां विश्वामित्र ले जा करके हमें कर देंगे हम वहीं रुकेंगे। अगर हम बैठ करके यहाँ छाया में पानी पी लिया तो हमारा धर्म नष्ट हो जाएगा। आज उसी समय मैया फिर से खड़ी हो गई और कहने लगी कि अगर आपकी ऐसी इच्छा है तो मैं आपके साथ चलती हूँ। आज धीमे धीमे आगे के लिए बढ़े जा रहे हैं, क्या समय है, क्योंकि समय का भैया पार किसी ने नहीं पाया, और जो वो प्रभु करता है उसे कोई रोक नहीं सकता है। पल भर में राजा बना दे, पल भर में भिखारी बना दे। क्योंकि किसी साधक ने लिखा भी है कि विधना तेरे लेख किसी के, क्योंकि जो उस पार ब्रह्म परमात्मा ने लिख दिया उसे कोई मेटने वाला नहीं है। क्या वो राजा हरिश्चंद्र ये समझते थे कि हमें कहीं जाकर के बिकना पड़ेगा? क्या वो महारानी जानती थी कि मैं महलों में रहती हूँ और महलों से चलने के बाद न जाने मुझे कहाँ कहाँ भटकना पड़ेगा? ये तो प्रभु की इच्छा है और ये समय की बात है। विधना तेरे लेख किसी के समझना आते हैं, जन जन के प्यारे राजा और बन को जाते हैं। विधना तेरे लेख किसी के। आज महाराज हरिश्चंद्र विश्वामित्र के साथ में आगे बढ़े चले जा रहे हैं, पीछे पीछे मैया तारा अपने पुत्र के साथ में बढ़ी चली जा रही है। आज मैया तारा रो रही है, कहती है कि हे प्रभु, तूने ये कैसी विपत्ति डाल दी है कि मेरा बेटा इतना नाजुक है, उससे चला भी नहीं जा रहा। लेकिन धर्म धर्म के पीछे आज वो मैया अपने पति का पीछा नहीं छोड़ रही है। विधना तेरे लेख किसी के समझना आते, जन जन के प्यारे राजा जो वन को जाते हैं।
जय हो। आज मैया तारा बिलखती हुई पीछे चली जा रही है। धीरे धीरे आज विश्वामित्र महाराज हरिश्चंद्र और मैया तारा और रोहित के साथ में काशी में पहुंचे। आज जैसे ही काशी में पहुंचे उसी समय आवाज लगा दी कि काशी के लोगों, जिस किसी को एक नौकर और एक नौकरानी और जिसके साथ में एक पुत्र है, अगर आवश्यकता हो वो आकर के खरीद ले, और तीनों का बीस बीस भार खरीदने का मूल्य है। उसी समय जब इस तरीका से कहा तो आज सभी काशी के लोग आकर के एकत्रित हो गए हैं। और जब एकत्रित हो गए हैं तो पुनः विश्वामित्र ने कहा कि आप चाहे एक नौकर को ले लो और चाहे ये एक स्त्री है इसे ले लो और चाहे ये एक बच्चा है इसे ले लो, बीस बीस बार सोना देते जाओ और तीनों में से चाहे किसी को ले जाओ। आज जब इस तरीका से कहा तो सबसे पहले एक ब्राह्मणी निकल करके आई है। और जब ब्राह्मणी निकल करके आई है उसी समय ब्राह्मणी ने कहा कि हमें इस स्त्री को दे दो जो हमारा घर का कामकाज करती रहेगी। तो उसी समय बीस भार सोना दे करके उस ब्राह्मणी ने मैया तारा को ले लिया। और जैसे ही मैया तारा आगे के लिए बढ़ी, पीछे से मैया तारा का पल्लू आज रोहित ने पकड़ लिया और कहने लगे कि माँ, मैं तेरे बिन कैसे रहूंगा।
तो उसी समय मैया ने कहा कि बेटा हम धर्म के पीछे बिक रहे हैं, लेकिन मैं निवेदन करती हूँ ब्राह्मणी से, अगर वो तुम्हें भी ले लें तो हम दोनों साथ हो जाएंगे। उसी समय मैया ने हाथ जोड़े ब्राह्मणी से और कहा कि हे माँ, अगर तुम किसी प्रकार मेरे बेटे को भी मेरे साथ लेती जाओ तो कुछ ना कुछ काम तुम्हारा वो भी करवा लिया करेगा। तो ब्राह्मणी ने कहा चलो ठीक है। बीस बार सोना दे करके ब्राह्मणी ने रोहित को भी खरीद लिया। इधर कालू मेहतर आया जिसने आज हरिश्चंद्र को बीस बार सोना दे करके खरीद लिया। तीनों को बेच करके विश्वामित्र वापस लौट गए। इधर महाराज हरिश्चंद्र कालू मेहतर के यहाँ आ गए और मैया तारा और रोहित बेटा ब्राह्मणी के घर में रहने लगे हैं। जो घर का काम काज होता है वो मैया तारा संभालती है और जब पूजा की सामग्री इत्यादि होती है उसे रोहित लेने के लिए जाते हैं। इधर कालू मेहतर ने एक घड़ा लिया और घड़ा लेकर के हरिश्चंद्र से कहा कि सुन हरिया, आज देखो भैया नाम में कितना बदलाव हो गया। कहा महाराज हरिश्चंद्र से और हरिश्चंद्र से हरिया बन गए। कहते हैं ना कि माया के तीन नाम, पस्सी पस्सा पसराम। कहा महाराज हरिश्चंद्र आज हरिया बन गए। और एक वो मेहतर जो कह रहा है, आज जैसे ही कहा कि जाओ इस घड़े के ले जाओ और जाकर के पानी भर के लाओ, आज महाराज हरिश्चंद्र घड़े को लेकर के चले हैं। उसी समय कालू मेहतर ने कहा कि घड़ा तो लेकर के जा रहे हो, लेकिन मैं आपके भोजन की व्यवस्था कर दूं। ये एक दुकान है जहां से तुम रोज भोजन लिया करना और वहीं खाना, क्योंकि मैं एक मेहतर हूं तो मैं आपको भोजन नहीं कराऊंगा। तो इधर हरिश्चंद्र घड़ा को लेकर के चले हैं और इधर ब्राह्मणी ने कहा मैया तारा से कि जाओ तुम भी इस घड़े को लो और जाकर के जल भर लाओ। इधर हरिश्चंद्र चले, इधर मैया तारा चली हैं। जब हरिश्चंद्र गंगा जी पर पहुंच गए, उन्होंने जैसे ही घड़ा को भरा है और घड़ा इतना भारी था कि हरिश्चंद्र से उठा नहीं, क्योंकि हरिश्चंद्र ने भोजन नहीं किया था।
और जो इंसान भोजन नहीं करेगा उसका हाल क्या होगा भैया। बिल्कुल शरीर दुर्बल हो चुका था। और भोजन न करने का कारण क्या था कि एक दिन हरिश्चंद्र भोजन लेकर के बैठे और जैसे ही भोजन लेकर के बैठे, इधर इन विश्वामित्र को चैन नहीं पड़ा था भैया। उन्होंने तुरंत कुत्ते का रूप धारण किया और हरिश्चंद्र जब तक अपने हाथ धोने के लिए चले तब तक हरिश्चंद्र का भोजन लेकर के विश्वामित्र चले गए थे। उसी दिन से हरिश्चंद्र ने कहा कि मैं आज के बाद भोजन नहीं करूंगा। यही कारण था कि हरिश्चंद्र ने भोजन नहीं किया था, जिसकी वजह से उनका शरीर दुर्बल हो चुका था। आज जब घड़ा नहीं उठा, बार बार घड़ा उठाने की कोशिश करते हैं लेकिन घड़ा नहीं उठता है, तो आज हरिश्चंद्र घड़ा को लेकर के वहीं बैठ गए। इधर मैया तारा घड़ा को लेकर के आई है और जैसे ही मैया तारा ने देखा तो समझ गई कि मेरे महाराज हैं। तो उसी समय महाराज ने कहा कि महारानी, अब तुम जल भरने तो आई गई हो, अगर तुम थोड़ा सा सहारा लगा दो तो मेरा घड़ा उठ जाएगा, जिससे मुझे वैसे भी काफी देर हो गई है, अगर और देर हुई तो कालू मेहतर मुझे छोड़ेगा नहीं। उसी समय मैया तारा कहने लगी कि आप एक मेहतर के नौकर हो और मैं एक ब्राह्मणी के नौकर हूँ। अगर मैंने आपको घड़ा उठवा दिया तो मेरा धर्म नष्ट हो जाएगा, मैं आपको घड़ा नहीं उठवा सकती, लेकिन हाँ एक उपाय बता सकती हूँ कि गहरे में घुस जाओ घड़ा उठ जाएगा, तनिक सहारो पानी को लग जाएगा। तुम गहरे में घुस जाओ, तुम्हारा घड़ा अवश्य उठ जाएगा। क्या धर्म था भैया वो। एक पत्नी ने बिल्कुल मना कर दिया। उसी समय किसी भी तरीका से आज हरिश्चंद्र ने अपना घड़ा उठाया, उठा करके चले तो सही, लेकिन जैसे ही कालू मेहतर के दरवाजे पे आए, शरीर इतना दुर्बल था कि एक ठोकर लगी और कालू मेहतर के दरवाजे पर ही घड़ा फूट गया, सारा पानी बिखर गया। और जैसे ही पानी बिखरा, कालू मेहतर भागता हुआ आया, बोला हरिया अब तू पानी भरने लायक नहीं रहा, अब ले ये लाठी और जाकर के मरघट की रखवाली कर। आज मेहतर ने एक लाठी को थमा दिया और कहा कि आज से तू मरघट की रखवाली करेगा।
इधर मैया तारा घर पे जब घड़ा को लेकर के आई हैं, धीमे धीमे समय व्यतीत हुआ। एक दिन की बात है, ब्राह्मणी ने कहा कि बेटी ऐसा करो, अपने पुत्र से कह दो कि फूल बाग से जाकर के कुछ फूल ले जाए जिससे मैं पूजा कर लूं। तो उसी समय आज मैया ने बेटा रोहित को एक टोकरी दी और कहा कि बेटा तुम जाओ और फूल बाग से पूजा के लिए फूल चुन लाना। आज उसी समय बेटा रोहित टोकरी को लेकर के फूल बाग में पहुंच गया, लेकिन भैया उन विश्वामित्र को अभी भी चैन नहीं पड़ा। विश्वामित्र ने एक सर्प का रूप धारण किया और एक फूल में प्रवेश कर गए। बेटा फूलों को चुनता हुआ चुनता हुआ आगे के लिए बढ़ा और जैसे ही उसी फूल पर हाथ डाला तुरंत ही उंगली में डस लिया। आज जैसे ही उंगली में डसा उसी तरह आज बेटा हाय माँ हाय माँ कह करके रोने लगा है। और जब बेटा रोने लगा तो ये आवाज माली ने सुन ली। माली भागता हुआ आया और इधर विश्वामित्र को फिर चैन नहीं पड़ा, जाकर के काशी नगरी में आवाज लगा दी कि काशी के लोगों, किसी माँ का पुत्र फूल बगिया में फूल लेने के लिए गया था जिसे एक नाग ने डस लिया है। जिस किसी का पुत्र हो वो जाकर के अपने पुत्र को देख ले। आज मैया तारा ने जैसे ही ये आवाज सुनी, मैया तारा कहने लगी मेरा ही पुत्र फूल बगिया में गया था, हो ना हो मेरे पुत्र को ही सर्प ने डस लिया हो। आज मैया तारा हाथ जोड़ करके ब्राह्मणी के पास में पहुंची, बोली माँ अगर तुम्हारी आज्ञा हो तो मैं फूल बगिया में अपने बेटे को देखाऊं। ब्राह्मणी कहने लगी पहले ये बर्तन पड़े हैं उन्हें साफ कर लो, झाड़ू लगा दो, पोंछा लगा दो, उसके बाद चली जाना, उससे पहले मत जाना। वारे धर्म, धर्म के पीछे माँ का पुत्र बगिया में सिसक रहा है, लेकिन माँ बर्तन साफ कर रही है। रोती बिलखती जा रही है मैया और बर्तन साफ करती है, जल्दी जल्दी झाड़ू लगाती है, कहीं का मारा कहीं झाड़ू लग रहा है। और जल्दी से काम खत्म किया, भागती हुई मैया आज बगिया में पहुंची है। और जैसे ही बगिया में देखा वो उसका बेटा बिलख रहा है। आज मैया ने जैसे ही पुत्र की तरफ देखा, मैया बिलख बिलख करके रोने लगी और कहती है कि बेटा मैंने सारी जिंदगी ये सोचा था कि मैं अपने पुत्र के साथ में बड़े प्रेम के साथ रहूंगी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि तेरा हाल ये होगा। बेटे ने कहा कि मैया मेरी प्रणाम स्वीकार करो, मुझे जाने दो। जैसे ही इतने शब्दों को सुना, आज माँ रोने लगी, कहती है कि बारे समय बारे प्रभु, कैसी तेरी ये लीला है। मैंने अपने पुत्र को किस तरीका से पाला था, लेकिन आज तू छोड़ करके जा रहा है। जिस माँ के सामने उसके पुत्र की लाश पड़ी हो, उसका क्या हाल होगा भैया। आज मैया रो रही और कहती है कि बेटा मेरी गोदी के, बेटा मेरी गोदी के, तू हुई गो रवाना है। आज मैया रोती है, कहती है बेटा मैंने कितने प्यार से तुझे पाला था, लेकिन तू आज मुझे छोड़ करके जा रहा है। हे लाल, मैं तेरे बिन कैसे रहूं, क्योंकि अगर मैं ऐसा जानती तो ये दिन नहीं देखती। जिस माँ ने अपने पुत्र को कलेजे से लगा करके पाला हो और उस माँ का पुत्र उसके सामने आज लाश बन करके पड़ा हो, उस माँ का क्या हाल होगा भैया। आज रोती है मैया और कहती है बेटा मेरी गोदी के तू हुई गो रवाना है, तू छोड़ गया मुझको, तू छोड़ गया मुझको करके बेगाना है।
आज मैया रोती है, कहती है कि बेटा मेरे पास तो इतनी धन दौलत भी नहीं है कि जिससे मैं एक कफन का टुकड़ा भी खरीद लूं। मेरे पास नहीं कौड़ी, कैसे कफन उड़ाऊंगी। मेरे पास नहीं कौड़ी, कैसे कफन उड़ाऊंगी। मरघट का ना मुझको पता, मरघट का ना मुझको पता, कैसे दाग लगाऊंगी। बारे समय समय ने आज देखो कैसा चक्र चलाया। आज मैया बिलख रही है बाग में पड़ी पड़ी। उसी समय माली आता है और कहता है कि हे माँ, इस पुत्र की लाश खराब हो जाएगी, तुम ऐसा करो कि इस पुत्र की लाश को ले जा करके मरघट में जला दो। और मैया रोती है और कहती है, तेरे पिता पास नहीं कैसे खबर कराऊंगी, तेरे पिता पास नहीं कैसे खबर कराऊंगी, अपने बेटे को मैं, अपने लाला को मैं मरघट ले जाऊंगी। वो बेटा मेरी गोदी के, ओ लाला मेरी गोदी के, तू हुई गो रवाना है। ओ लाला मेरी गोदी के, तू हुई गो रवाना है।
तू छोड़ गया हमको, तू छोड़ गया हमको करके बेगाना है। आज इस तरीका से मैया रोने लगी है, कहती है हे लाल, अब मैं तुझे कैसे मरघट तक लेकर के जाऊं, मेरे पास एक कौड़ी भी नहीं है जिससे मैं तेरे कफन को खरीद सकूं और तेरा अंतिम संस्कार कर सकूं। उसी समय माली ने कहा कि बहन आप इसे ले जाओ, अगर इसकी लाश फट गई तो बहुत बुरा हो जाएगा, क्योंकि इसे सर्प ने डसा है। उसी समय आज मैया तारा अपने पुत्र की लाश को गोदी में लेकर के चली है मरघट की तरफ। और जैसे ही मरघट की तरफ पहुंची और इधर जैसे ही राजा हरिश्चंद्र ने किसी को आता देखा, उसी समय कहने लगा, सावधान, इस मरघट में बिना कर का टका के कोई प्रवेश नहीं कर सकता। जब तक कर का टका ना दोगे तब तक हम लाश को नहीं जलने देंगे। आज मैया तारा लाश को लेकर के आगे बढ़ी और कहने लगी, जैसे ही महाराज की तरफ देखा कहने लगी, महाराज आप? बोले हाँ हम। उसी समय महाराज ने कहा कि रानी तारा आप यहाँ कैसे? रानी तारा ने आज जो पल्लू से अपने बेटे के मुख को ढका था तुरंत ही खोल दिया और कह दिया कि देखो, मैं तुम्हारी रानी तारा हूं और यह तुम्हारा पुत्र है। सारा वृतांत मैया तारा ने सुनाया। तो थोड़ी देर के लिए महाराज हरिश्चंद्र रोने लगे, लेकिन जैसे ही धर्म की याद आई उसी समय उठ करके खड़े हुए और कहने लगे कि हमारी कोई रानी नहीं है, न कोई हमारा बेटा है, हम नहीं जानते आपको। तो आज मैया कहने लगी, अच्छा आज हम इतने गैर हो गए। बोले हाँ, अभी हमारा धर्म का समय चल रहा है, उसी समय मैया ने कहा कि आपका ये लाला है और मैं आपकी पत्नी हूँ, गोदी में लेटा है जिसे सर्प ने डस लिया है, अब इसका अंतिम संस्कार करना है और आप इसका अंतिम संस्कार कर दो। पिता के होते एक माँ अंतिम संस्कार नहीं कर सकती। उसी समय आज हरिश्चंद्र कहने लगे, हम इसका अंतिम संस्कार नहीं करने देंगे, जब तक आप कर का टका नहीं दोगी हम इसका अंतिम संस्कार नहीं करने देंगे। और बोले हैं कि कर दो हमारा, कर दो और कर दो कफन का रानी, छोड़ो लाश सुत की, कर दो कफन का रानी। आज कहते हैं कि पहले मुझे कर का टका दो, उसके बाद ही लाश को जलाना। कि कर दो हमारा, कर दो, कर दो कफन का रानी, छोड़ो लाश सुत की, कर दो कफन का रानी, छोड़ो लाश सुत की, कर दो कफन का रानी। आज जैसे ही इस तरीका से कहा, उसी समय रानी कहने लगी कि आपको नहीं पता, लालन पड़ा धरन पे मैं धीर कैसे धारूं, लालन लालन पड़ा धरन पे मैं धीर कैसे धारूं, लालन लूटा तुम्हारे प्रण ने मैं धीर कैसे धारूं, लूटा बेघर हुए ही घर से, बेघर हुए ही घर से, रानी मैं तोरी रानी, छोड़ो लाश सुत की कर दो कफन परानी, छोड़ो लाश सुत की कर दो कफन परानी। और मैया तारा कहती है कि आप आज हमें पहचानने से इनकार कर रहे हो। तो उसी समय राजा हरिश्चंद्र कहने लगे कि याद करो वो दिन जिस दिन मैंने तुमसे घड़ा उठवाने को कहा था। तुमने क्या कहा था कि हमारा धर्म नष्ट हो जाएगा, आज मेरे भी धर्म की बात है। तो उसी समय मैया कहती है, राजन में तेरी रानी लाला है ये ही तेरा राजन, राजन में तेरी रानी लाला है ये ही तेरा राजन। कहते हो लूटा हमको फिर भी हुए नादान। कहते आज महारानी तारा कहती है कि सब तुम्हारे प्रति हुआ और तुम ही हमें पहचानने से इनकार कर रहे हो। तो माने तुमने जब प्रण लिया तब आकर के हम लोग काशी में बचे, और आज हमें पहचानने से इनकार कर रहे हो। हरिश्चंद्र कहने लगा हमारी कोई रानी नहीं है, कोई हमारा पुत्र नहीं है, बस हमें कर का टका चुका दो और कर का टका चुकाने के बाद आप जो चाहो वो लाश के साथ कर सकती हो। कर दो हमारा, कर दो, कर दो हमारा, कर दो, कर दो कफन का रानी, छोड़ो लाश सुत की, कर दो कफन का रानी, छोड़ो लाश सुत की, कर दो कफन का रानी। आज जैसे ही उसी समय कहा तो आज महाराज हरिश्चंद्र कहने लगे चाहे आप कुछ भी कहो, लेकिन जब तक तुम कर का टका नहीं दोगी हम तुम्हारी लाश को यहाँ जलने नहीं देंगे। जब तुम्हें हम जब तुम हमें कर का टका दो दोगी उसके बाद तुम लाश के साथ चाहे कुछ भी करना। आज मैया तारा रोने लगी और कहती है कि बारे समय न तो मेरे पुत्र के ऊपर दो गज कफन है और इन्हें अपने कर का टका की पड़ी है। और रो कर के मैया कहने लगी है कि लाल की बिगड़े माटी, तुम्हें अपने कर का टका की पड़ी हुई है, ये नहीं देख रहे हो कि बच्चे की लाश खराब हो रही है। कि लाल की बिगड़े माटी और कर की पड़ी है राजन तो लाल की बिगड़े।
लाल की बिगड़े माटी कर की पड़ी है राजन तोए।
तुम्हारो खास कुमार रोहितास, तुम्हारो
कुमार रोहिदास
पिया जाकी बिलख रही है लाश, पिया जाकी
की बिलख रही है लाश।
देखी मेरी फटी रही छाती, कर की पड़ी है बालम तोए।
जय हो।
आज जैसे ही इस तरीका से कहा, उसी समय आज मैया तारा ने कहा कि तुम्हें अपने कर का टका की पड़ी है, मेरे बच्चे की लाश खराब हो रही है, उसकी नहीं पड़ी है। उसी समय हरिश्चंद्र कहने लगे, हमें नहीं पता, बस हमें तुम कर का टका दो और चाहे कुछ भी करो। उसी समय आज मैया ने रोते रोते अपनी साड़ी को आधा फाड़ करके हरिश्चंद्र को पकड़ा दिया और आधी साड़ी में मैया ने अपने पुत्र की लाश के ऊपर कफन बना करके डाल दिया है और मैया अपने पुत्र का अंतिम संस्कार करके वहां से चली जाती है। आज जब मैया चली तो रास्ते में सोचती जा रही है कि वारे विधना, तूने मेरी तकदीर ऐसी कैसे बना दी, क्योंकि आज मैया के ऊपर साड़ी तक नहीं है। मैया के ऊपर साड़ी नहीं है तो शर्म की वजह से आज मैया भागती हुई चली जा रही हैं और सोचती जा रही हैं कि तकदीर बनाने वाले ने आ, तकदीर बनाने वाले ने कैसी तकदीर बनाई है, तकदीर
जय हो। बनाने वाले ने कैसी तकदीर बनाई है, तकदीर बनाने वाले ने कैसी तकदीर बनाई है। जय हो।
तकदीर बनाने वाले ने
राधे।
कैसी तकदीर बनाई है, हाथों की लकीरों में लिख दी, ओ हाथों की लकीरों में लिख दी, पल भर की अजब जुदाई है।
जय हो। की लकीरें जब लिख दी, जय हो।
तकदीर बनाने वाले ने कैसी तकदीर बनाई है।
तकदीर बना ले वाले ने कैसी तकदीर बनाई है, तकदीर बना ले वाले ने कैसी तकदीर बनाई है।
कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई खुद से ही दुखी हुए।
कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी और कोई दुखी यारे हुए हुए।
कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई खुद से ही दुखी हुए।
जय हो। जय हो।
मैं दुखी हूँ अपने कर्मों से,
राधे।
मैं दुखी हूँ अपने कर्मों से, कैसी ये विपत्ति लगाई है।
अपने कर्मों से कैसी ये विपत्ति लगाई है।
तकदीर बनाने वाले ने कैसी तकदीर बनाई है।
जय हो।
तकदीर बनाने वाले ने कैसी तकदीर बनाई है। हाथों की लकीरों में लिख दी, हाथों की लकीरों में लिख दी, पल भर की अजब जुदाई है। बोलिए बांके बिहारी लाल की। आज इस तरीका से मैया तारा सोचती हुई जो गांव से बाहर एक काली माँ का मंदिर था उसमें जाकर के छिप जाती है।
इधर जब मैया सोचती हुई जा रही थी ना, तो विश्वामित्र को फिर भी चैन नहीं पड़ा था भैया। विश्वामित्र ने काशी के तीन चार छोटे छोटे बच्चे लिए थे, जिन्हें काट करके बीच चौराहे पे डाल दिया था। और जिन्हें बीच चौराहे पे डाल दिया, इधर मैया रोती बिलखती हुई भागती जा रही थी, तो मैया रक्त में उनके पैर से और पूरे शरीर से जब रक्त लग गया, तो मैया इधर जब मैया काली के मंदिर में जाकर के प्रवेश करके छुप करके बैठ गई हैं। इधर कहा जाता है कि या तो सुख में गहरी नींद आती है या फिर दुख में आती है। आज मैया के ऊपर इतना बड़ा कष्ट था, इतना बड़ा दुख था कि मैया को ये नहीं पता कि मैया कब इतनी गहरी नींद में सो गई कि उन्हें कुछ पता ही नहीं चला। आज कोने में पड़ी मैया सो गई हैं। इधर विश्वामित्र ने फिर से काशी में आवाज लगा दी कि काशी के लोगों, एक जो गांव के बाहर मंदिर है उसमें एक डायन आ गई है, उन्होंने तीन बच्चों को खा लिया, बच्चे चौराहे पे पड़े हैं कटे हुए, नहीं तो देख लो जा करके। आज जैसे ही गांव वालों ने बच्चों को देखा, बोले हाँ बच्चे तो कटे हैं, डायन तो आई है। उसी समय कालू मेहतर को बुलाया और कहा कि कालू मेहतर, तुम ये तलवार लेकर के जाओ और जाकर के उस डायन का वध करो। कालू मेहतर ने सोचा कि हमारे पास एक नौकर है तो हम क्यों जाकर के खत्म करें उसे। उन्होंने बुलाया कि हरिया को बुलाया जाए और कहा कि हरिया ये लो तलवार और जाकर के उस डायन का वध कर दो जो उस मंदिर में छुपी बैठी है। आज महाराज हरिश्चंद्र तलवार को लेकर के पहुंचे हैं मंदिर में। आज जैसे ही मंदिर में पहुंचे, जाकर के रानी तारा के केसों को पकड़ लिया और जैसे ही केसों को पकड़ा है, चेहरा अपनी तरफ घुमाया तो कहा कि रानी तारा तुम? बोले हाँ महाराज मैं। बोले कि तुम्हारा बच्चा खत्म हो गया तो इसका यह मतलब नहीं है कि तुम दूसरों को बच्चों को खाओ। बोले महाराज, अब रानी तारा कुछ नहीं बोली। बोले हाँ महाराज, आप अगर ये समझ रहे हो कि मैंने बच्चों का कत्ल किया है तो यही सही, ये मैं हूं, मेरा तुम कत्ल कर दो, क्योंकि मैं जीवन से वैसे भी दुखी हो चुकी हूं। जिस माँ का पुत्र चला जाए उसके लिए और इतना बड़ा कौन सा दुख होगा, तुम मुझे भी खत्म कर दो, मैं ही डायन हूं।
आज हरिश्चंद्र कहने लगे तुम ऐसे नहीं मानोगे। उसी समय जैसे ही हरिश्चंद्र ने तलवार को ऊपर उठाया, उसी समय आकर के विश्वामित्र ने तलवार को पकड़ लिया और कहा कि वो क्या कर रहे हो हरिश्चंद्र? बोले मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, मैं इस डायन को आज नहीं छोड़ूंगा। ये तो नहीं कि इसका पुत्र खत्म हो गया तो ये पुत्र खाएगी। रानी तारा खड़ी की खड़ी रो रही है, कहती है वारे समय ना जाने मुझे क्या क्या बना दिया तूने, आज डायन भी बना दी मैं। जिस माँ का पुत्र खत्म हो गया हो वो माँ दूसरे के बच्चों के साथ ऐसा कैसे कर सकती है? लेकिन वो समय था। उसी समय विश्वामित्र ने कहा कि महाराज आप तलवार को नीचे रख दो। हरिश्चंद्र कहने लगे मैं कोई महाराज नहीं हूं, मैं नौकर हूं कालू मेहतर का। विश्वामित्र ने कहा कि आपको नहीं पता, हमने आपकी परीक्षा ली थी और जिस परीक्षा में आप खरे उतरे हो, आप परीक्षा में सफल हो गए। उसी समय आज हरिश्चंद्र कहने लगे कैसी परीक्षा, मेरा तो सब कुछ ही चला गया, आप परीक्षा की बात कर रहे हो, परीक्षा में मेरा पुत्र भी चला गया। बोले नहीं, वो भी एक परीक्षा थी तुम्हारी, मैं ये देखना चाहता था कि तुम कितने बड़े दानी हो और तुम कितने बड़े धर्मात्मा हो, तुम धर्म के लिए क्या क्या कर सकते हो, लेकिन तुम उसमें खरे उतरे। पुत्र की बात करते हो तो अपने पुत्र को आवाज लगाओ। उसी समय जैसे ही महाराज हरिश्चंद्र ने अपने पुत्र रोहित को आवाज लगाई, उसी समय रोहित आ गए। तो उसी समय आज जैसे ही रोहित आए, विश्वामित्र ने कहा कि ये लो अपनी कुंजी और लगाम, जाओ और जाकर के आराम से अपने महलों में रहो। तो उसी समय आज जब इतने शब्दों को कहा तो विश्वामित्र ने कहा है हमने आपकी परीक्षा ली थी, परीक्षा में आप सफल हो गए, अब आप हमसे कोई वरदान मांग लो। तो उसी समय आज महाराज हरिश्चंद्र क्या बोले हैं कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, आज महाराज हरिश्चंद्र कहने लगे मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मुझे आशीर्वाद दो कि मैं हमेशा ऐसे ही दान करता रहूं। तो उसी समय क्या कहा, हो साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु न भूखा जाए। हो मुनिवर इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, हो मैं भी भूखा ना रहूं साधु न भूखा जाए। आज कहा कि बस मुझे इतना दे दीजिए कि न तो मैं भूखा रहूं, ना आप जैसे लोग आ जाएं, आप जैसे ब्राह्मण, आप जैसे ऋषि, आप जैसे संत आ जाएं, उन्हें मैं अपने दरवाजे से कभी भूखा नहीं भेजूं। इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो उसी समय एक उपाधि दी है उन्होंने कि सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र की उपाधि देकर के विश्वामित्र वहां से रवाना हो गए। बोलिए बांके बिहारी लाल की, सांवरिया सेठ की।